हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Sanjana food tips में। चलो देर ना करते हुए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मैं आपके सामने नई रेसिपी लेके आई हूँ। ये शाम की रोटी है और मैं इनको आपको बना के दिखाऊंगी। और ये शाम के चावल हैं थोड़े से जो बच गए थे, और हम इनकी अब नई रेसिपी बनाएंगे। चलो वीडियो देर ना करते हुए चलो हम रेसिपी को शुरू करते हैं। और इस रोटी को हम बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे, ठीक है। देखिए हमने रोटी को बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। और अब मैंने इन दोनों को बनाने के लिए देखिए क्या क्या मसाला तैयार किया है। ये महीन काटा हुआ प्याज है, ये हरी मिर्च और टमाटर हैं और बहुत महीन आलू काटे हैं। चलो अब हम दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों, अब तेल हो गया है। अब हम इसमें हल्का सा जीरा डाल देंगे। अब जीरा हो जाएगा, उसके बाद हम देखिए दोस्तों जीरा खूब अच्छे से लाल हो गया है। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। देखिए दोस्तों, देखिए प्याज अब ब्राउन हो चुका है। हमें इसे और हल्का सा और ब्राउन करना है। देखिए दोस्तों, प्याज बिल्कुल ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। देखिए अब हम इसको भी हल्का सा भून लेंगे। इसको अच्छे से हमें भून लेना है। और इसी में हम डाल देंगे आलू, महीन कटे हुए आलू। देखिए दोस्तों, ये मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं और ये भुन चुके हैं अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे, देखिए दोस्तों ये भुन गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे हींग और आधी चम्मच हल्दी। देखिए दोस्तों, अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच धनिया पाउडर और जीरा पाउडर मिक्स। ये मसाला हम अपने घर पे ही तैयार करते हैं। ये हमने डाल दिया है इसमें। देखिए दोस्तों, अब हम इसमें डाल देंगे ये बची हुई रोटी है जो।
ये देखिए मैंने इसमें डाल दी हैं। और जो ये चावल थे बचे हुए वो भी मैं इसी में डाल दे रही हूँ। देखिए दोस्तों, हमने अब मिला लिए हैं अच्छे से और देखिए देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं ये। और अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। देखिए दोस्तों, अब हम इसको ढक के कम से कम बिल्कुल सिम गैस से 2 मिनट बनाएंगे, ठीक है। देखो मैंने ढक दिया है इसको। अब ये 2 मिनट अच्छे से पकने दो इसे। देखिए दोस्तों, 2 मिनट हो गए हैं इस रेसिपी को। अब हम इसको पलटी मार देंगे। देखिए अब हमने इसको पलटी मार दिया। अब इसको हम कुछ देर और पकाएंगे। देखिए दोस्तों, अब ये अच्छे से पक चुकी है। देखिए दोस्तों, ये देखने में जितनी सुंदर है, खाने में भी उतनी टेस्टी है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।